Hello everyone, मैं हूं आस्था, वेलकम करती हूं आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. So एक और न्यू recruitment notification इस video में हम कवर करेंगे जो कि Central Bank of India की तरफ से notification रिलीज किया गया है। sub staff के लिए ये वैकेंसी notification है और इसमें टोटल अगर हम वैकेंसी देखें तो अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं टोटल वैकेंसी यहाँ पर है चार सौ चौरासी, four hundred eighty four total vacancies हैं। ऑल इंडिया वैकेंसी है, सभी स्टेट में वैकेंसी आई हुई है। किस स्टेट में कितनी वैकेंसीज हैं वो हम आगे video में देखेंगे। और आपको इसमें अगर आप इसमें अप्लाई करते हैं तो आपको आपके ही स्टेट में एग्जामिनेशन सेंटर भी मिल जाएंगे, ठीक है। तो sub staff पोस्ट के लिए अगर आप एलिजिबिलिटी रखते हो, एलिजिबिलिटी क्या रहेगी, qualification and age criteria, salary, fees, selection process and all important dates and other points को हम क्लियर करेंगे जो भी notification में मेंशन किए गए हैं बेसिक से points. Okay, so Central Bank of India में अगर आप जॉब लेना चाहते हैं, काफ़ी अच्छा आप सभी जानते ही हैं Central Bank of India, और अगर बैंक की जॉब अगर आप चाहते हैं sub staff पोस्ट के लिए तो आप video को कंटिन्यू रखिएगा, लास्ट तक देखिएगा। Video आपको अच्छा लगे लाइक एंड शेयर कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर स्टेट वाइज वैकेंसी बता देती हूँ किस स्टेट में कितनी है। तो आपको आपके स्टेट में अगर चाहिए तो कितनी वैकेंसीज आपके स्टेट में रहेगी ये इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगी, जिससे आप आगे अगर आपको लगता है कि आपको अप्लाई करना है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जॉन देखिए आप, अहमदाबाद में स्टेट इसमें आ गया गुजरात, एंड यहाँ पर आपका टोटल फॉर स्टेट यूटी 76 है। कैटेगरीज वाइज आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है, टोटल 76 है। नेक्स्ट यहाँ पर भोपाल, जिसमें कि मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ ये दोनों आ जाएंगे। मध्य प्रदेश में 24 है, छत्तीसगढ़ में 14 है। दिल्ली में यहाँ पर दिल्ली एंड राजस्थान ये दोनों कवर करेंगे, जिसमें दिल्ली में 21 हो जाएंगी, राजस्थान में 55 है। कोलकाता उड़ीसा इसमें सिर्फ 2 है। लखनऊ उत्तर प्रदेश में 78 है, 78। एंड यहाँ पर पुणे जो महाराष्ट्र लगेगा स्टेट, इसमें आपको 118 है, सबसे ज्यादा महाराष्ट्र में वैकेंसी है। पटना जिसमें बिहार झारखंड दोनों आ जाएंगे और इसमें बिहार में 76 हो गया, झारखंड में 20 है, टोटल चार सौ चौरासी है। कैटेगरीज वाइज आप देख सकते हैं, कैटेगरी के हिसाब से देखें तो सभी कैंडिडेट इसमें एलिजिबल है, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट एलिजिबल है, मेल फीमेल एक्स सर्विसमैन सभी के लिए है। ओके, तो अभी हमने स्टेट वाइज वैकेंसी देख ली, अब हम इसका notification देख लेते हैं, eligibility criteria and important dates. So अभी आप ये नोटिस देख रहे हैं, recruitment notice 2024-25, ठीक है, and Central Bank of India.
अब ये जो वैकेंसी है इसमें आप यहाँ देखेंगे click here to apply for recruitment of safai karmchari cum sub staff, ठीक है, sub Staff जिसको एंड सफर, safai karmchari आप कह सकते हैं, यहाँ पर वैकेंसी आई हुई है। तो इम्पोर्टेंट डेट्स में यहाँ पर दी गई है। सबसे पहले तो आप एप्लीकेशन स्टार्टिंग डेट है 20 दिसंबर, आज से ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो गए हैं, तो अगर आप अप्लाई करना चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं। एंड इसके अलावा इसकी जो लास्ट डेट रहेगी वो है 9 जनवरी। 20 दिसंबर से लेकर के 9 जनवरी 2024 तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन फीस पे करने की भी सेम डेट रहेगी। एप्लीकेशन फीस यहाँ पर एक सौ पचहत्तर रुपये तो S C, S T, P W D और एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट के लिए है। बाकी जितने भी अदर कैंडिडेट हैं उनके लिए आठ सौ पचास रुपये एप्लीकेशन फीस है। कॉल लेटर जो प्री एग्जामिनेशन होगा उसके लिए आप जनवरी में डाउनलोड कर सकेंगे। डेट यहाँ पर मेंशन नहीं है। प्री एग्जामिनेशन ट्रेनिंग जो आपका होगा ये कंडक्ट कराया जाएगा जनवरी में ही, ठीक है। एंड आपका download call letter for online examination जो आपका होगा वो आपका जनवरी फरवरी में होगा। एंड यहाँ पर कॉल लेटर डाउनलोड कर सकेंगे एंड एग्जाम आपका फरवरी में रहेगा। रिजल्ट आपका जो डिक्लेयर किया जाएगा वो फरवरी में किया जाएगा। और इसके अलावा आपका लोकल लैंग्वेज टेस्ट भी होगा जोन वाइज, ठीक है। तो जोन वाइज आपका एग्जाम होगा लोकल लैंग्वेज टेस्ट का, वो मार्च में रहेगा। एंड यहाँ पर आपका जो सिलेक्शन लिस्ट है वो अप्रैल 2024 में डिक्लेयर कर दी जाएगी, रिलीज कर दी जाएगी। अब यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं scale of pay in rupees and probation period, ठीक है। यहाँ पर आपको ये डिटेल दे दी गई है। एलिजिबिलिटी की बात करेंगे तो इसमें जो एलिजिबिलिटी है इंडियन सिटीजन इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एंड यहाँ पर a person Indian citizen origin who has migrate from Pakistan, Bhutan, Sri Lanka, ये इस तरह से, तो इंडियन सिटीजन इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे कट ऑफ डेट की, कि आपकी जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, selection sorry age limit and qualification, ये आपकी 31 मार्च 2023 के बेस पर काउंट की जाएगी, ठीक है, 31 मार्च 2023। एज यहाँ पर मिनिमम 18 ईयर है और मैक्सिमम 26 ईयर है। ये जनरल कैंडिडेट के लिए है, 18 से 26 साल। 31 मार्च 2023 तक आप 18 से 26 साल के एज के बीच, यानी 26 के अबव आप नहीं होना चाहिए। एंड रिजर्व कैटेगरीज के जो कैंडिडेट होंगे उनको यहाँ पर एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा आपको सेंट्रल गवर्नमेंट रूल्स के अकॉर्डिंगली। एजुकेशन क्वालिफिकेशन देखेंगे तो इसमें जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो है टेंथ पास। मिनिमम अगर आप टेंथ पास आउट हैं आप इसके लिए एलिजिबल हैं। अगर आप ट्वेल्थ पास किए हैं, ग्रेजुएशन किए हैं, उसके बाद भी अगर आप चाहते हैं कि मैं इस पोस्ट के लिए आवेदन करूं तो आप कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर मिनिमम क्वालिफिकेशन टेंथ पास रखी गई है। अपर जो हायर है वो यहाँ पर कोई भी हो आपकी, लेकिन मिनिमम आप दसवीं पास होना चाहिए, ठीक है।
एंड आप जिस स्टेट से, जिस जोन से अप्लाई करेंगे उधर की लोकल लैंग्वेज आपको आनी चाहिए, क्योंकि लोकल लैंग्वेज टेस्ट होगा। तो आप जिस भी जोन से बिलोंग करते हैं, मैं कहूँगी आप वहाँ से कीजिए, या फिर जोन वाइज जो लैंग्वेज बता दी गई है आपको notification में ही किस जोन की क्या लोकल लैंग्वेज है। हिंदी इंग्लिश मैक्सिमम में आपको हिंदी इंग्लिश आती हो तो आप ज़्यादातर जोन्स के लिए एलिजिबिलिटी रखेंगे, क्योंकि यहाँ लोकल लैंग्वेज टेस्ट आपका होगा, इसलिए लोकल लैंग्वेज आना आपको ज़रूरी है। प्री एग्जामिनेशन ट्रेनिंग हमने यहाँ पर देख ही ली थी, ठीक है, इसकी डेट एंड यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस। तो selection will be through online examination आपका होगा जो आईबीपीएस के द्वारा कंडक्ट किया जाएगा एंड लोकल लैंग्वेज टेस्ट होगा। ये टू स्टेजेस आपकी रहेंगी, एक तो online examination, second local language test. जो एग्जामिनेशन होगा उसमें English language knowledge, general awareness, elementary arithmetic, poly cometric sorry psychometric test and reasoning, ये आपका रहेगा। तो जिसमें आपके टोटल मार्क आप देखेंगे टेन ट्वेंटी आपके सब्जेक्ट के हिसाब से यहाँ पर दिया गया है। टोटल सेवेंटी का है, नाइन्टी मिनट की टाइमिंग है। मीडियम आपका इंग्लिश लैंग्वेज में तो इंग्लिश रहेगा, बाकी आप हिंदी और इंग्लिश जो भी है आप उसमें अपना एग्जाम दे सकते हैं। इसके बाद होगा आपका local language test. Local language test देखिए जोन वाइज रहेगा, तो इसमें आपका टोटल थर्टी मार्क्स का रहेगा, थर्टी मिनट की टाइमिंग आपको दी जाएगी लोकल लैंग्वेज में। अब किस जोन की या किस स्टेट की क्या लोकल लैंग्वेज है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। बिहार में हिंदी इंग्लिश रहेगा, छत्तीसगढ़ में भी हिंदी इंग्लिश है, दिल्ली एनसीटी में भी आ, हिंदी इंग्लिश है, गुजरात में गुजराती ऐड हो जाएगी, हिंदी इंग्लिश गुजराती, झारखंड में हिंदी इंग्लिश है, मध्य प्रदेश हिंदी इंग्लिश है, महाराष्ट्र में चार हो जाएंगी, हिंदी इंग्लिश मराठी एंड कोंकणी। ओडिशा में तीन हो जाएंगी, ओडी ओडिया जो उसमें ऐड हो जाएगी, राजस्थान में दो ही है हिंदी इंग्लिश, उत्तर प्रदेश में तीन हो जाएंगी हिंदी इंग्लिश उर्दू। ठीक है, तो ये लोकल लैंग्वेज है, आप जिस भी स्टेट से अप्लाई करेंगे वहाँ की आपको लोकल लैंग्वेज आनी चाहिए। एग्जामिनेशन सेंटर आप यहाँ देख सकते हैं, जोन वाइज एग्जामिनेशन सेंटर यहाँ पर बताए गए हैं। Local language test will be conducted, जो आपका लोकल लैंग्वेज है वो कहाँ कंडक्ट होगा, जोन वाइज। जोन वन जो अहमदाबाद है, भोपाल है, दिल्ली है, कोलकाता है, लखनऊ है, यहाँ पर सभी बता दिए गए हैं। ठीक है, यहाँ आपका लोकल लैंग्वेज टेस्ट होगा। और जो आपका एग्जामिनेशन होगा, एग्जामिनेशन के लिए सेंटर आप देख लीजिए, जैसे कि मध्य प्रदेश में आपका भोपाल, जबलपुर, ग्वालियर, इंदौर रहेगा, छत्तीसगढ़ में रायपुर रहेगा, दिल्ली में दिल्ली एनसीआर रहेगा, राजस्थान में जयपुर, कोटा रहेगा। आप यहाँ पर आपके स्टेट के अकॉर्डिंगली यहाँ पर देख सकते हैं। ओके, सो अभी आप यहाँ पर देख रहे हैं इसकी ऑफिशियल साइट, और ऑफिशियल साइट पर आकर के आप यहाँ पर notification देख सकते हैं। ये यहाँ पर notification आप देख रहे हैं, ये जो notification है ये देखिए, और क्लिक here for detail कर सकते हैं यहाँ पर, और अप्लाई करने के लिए भी लिंक आपको यही मिल जाएगा। सो, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो इसकी ऑफिशियल साइट पर आकर के notification चेकआउट कर लीजिएगा Central Bank of India की ऑफिशियल वेबसाइट पर। एंड इसी तरह के वैकेंसी अपडेट के लिए channel को subscribe कीजिएगा, अगर नहीं किया है तो कर लीजिए, एंड बेल आइकन के ऑल ऑप्शन को प्रेस कीजिए जिससे मेरे सारे वीडियोस के notification आपको मिल सकेंगे, क्योंकि मैं अपने channel पर government job vacancy central and state level की बड़ी भर्ती notification अपडेट देती हूँ, साथ में entrance exams, courses and job profile से रिलेटेड वीडियोस अपलोड करती हूँ। तो अगर आप भी इसी तरह की कोई सर्चिंग कर रहे हैं तो channel को subscribe कीजिए। Thanks for watching.